देदे कुछ इसमें क्या है? खाना खाना? दो दिन से कुछ खाये नहीं, देदे बेटा मेरे दादाची ने एक साल से कुछ नहीं खाया एक आईडिया दू, आप पंड़त बन जो लोग आपको खाना भी खिलाएंगे और दक्षना भी देंगे फिर आपको भीक नहीं मांगने पड़ेंगे भाइडिया नहीं, खाना चाहिए, खाना वैसे यह दर कोई दूसरा मंदिर है मंदिर उधर है और मस्जित उधर लेकिन मंदिर तो बंद है भगवान के नाम पे देदे कुछ भगवान के नाम पे देदे कि बगवान के नाम पर देदे कुछ आप पंडित जी हो ना नहीं बेटा मैं पंडित नहीं हूँ लगता आप खलत जगह आगया हूँ हूँ गलत जगह है नहीं जगह तो सही है आप गल्ती से आँ गए हो बंदिर अगली वाली गली में है यह क्या फिर धिमाजीद है अल्ला का दर्बार है यहां क्यों होता है जैसे मंदिर मैं आप भग्वान की पूजा करते हूं वैसे मसजिद में आपके? आप कौन हो? मैं एका मौलवी हूँ मौलवी मतलब? जिसे मंदिर में पंडित होते हैं, विसे मस्जिद में मौलवी होते हैं तो आप दोनों सेमो? हाँ, एक तरीके से कह सकते हैं मेरे दाझेजी की बरसी है! आप प्लीज ओर खाना का लिजी नहीं बेटा ये ख़ना मेरे लिए नहीं है पता है ये ख़ना दादा जी के लिए आप ये खाना इधर खाओगी उन्हें वाँ बटर चिकन मिलेगा उन्हों नहीं एक साल से कुछ नि कर अब प्लीज ए ख़ना खालीजे एक बेटा तुम मंदिर क्यों नहीं चले जाते लिए बेटा जो काम पंडित कर सकता है वो मौलवी नहीं कर सकता अभी आप इने तो कहा किया आप दोलों सेम हो खाने ही तो खाने इसमें लड़ो भी है अरे आप आस समझ क्यों नहीं रहे हो पंडित और मौलवी सेम होके भी अलग है आप अल्ला के नाम पे खा सकते हैं। फर्ज करो मैंने खा लिया। फिर भी तुम्हारे दादाजी को नहीं मिला तो। आप क्या पंडित जी से कम पावर्फुल हो। तुम्हारा काम मंदिर में ही हो सकता, यहां नहीं। क्यों, मंदर आव मस्जित में क्या फर्क है। तुम किस भगवान को मानते हो। शेव जी। तो शेव जी की पूजा करने के लिए हनुमान मंदिर जाते हो क्या। नहीं ना। यही फर्क भगवान और अल्ला हमें है। लेकिन मम्मी किती है कि सारे भगवान सेम हैं। वैसे अल्ला कितने है? अल्ला कितने? अल्ला तो बटातो है, घuis, पतना खृर कैसो понад बगवान और अल्ला जीममी है। जैसे मेरा नाम राहुल है। मम्मी मेर को टिक्कू बिलाती है। पापा, मेरे को रॉकी बुलाते है, मेरे दोस में को राहू बुलाते है, लेकिन हूतों में ही की, राहूल, वैसे ही, शिवजी, अल्ला, हनुमान, सब सीमी है, लेकिन यहां सिर्फ अल्ला मिलते हैं, अल्ला सिर्फ में मिलते हैं, अल्ला तो सारे जहान में मिलते हैं, इस कि तो फिर मर्जुद में भवान कियो नहीं मल सकते, वैसे अगर मैं अल्ला से कच मांग ना चाहूं, क्या वो मेरी बात सुनेंगे? बिल्कुल, बिल्कुल सुनेंगे. तो अगर अल्ला मेरी बात सुनने को तैयार है, तो आप क्यो ने सुने? काउन सा लड़ जो अगर का यह एग मेरा दारजी बिया मैशे लड़ जाजी शुरू करते हैं आप को समर्थी दे भॉवाई और यह दक्षना नहीं भी पेटा यह किसी घरीब को दे देना ओके बाइ उम्र जहनत कभी कुछ ऐसा न सिखा पाई वो सच्चाई जो भोली आँखों में दिखाई हर मज़र में बशर में मौला ते आही गुमा हो पिश्मर अल्दा ते रोगा